आयुर्वेद को लेकर एक बहुत बड़ा मिथ और भी है कि Ayurvedic Medicines गर्म होती हैं। तो मैं आपको कहना चाहता हूँ कि आयुर्वेद इतना नादान विज्ञान नहीं है, इतना अनसुलझा विज्ञान नहीं है कि आपको हर बीमारी में ही गर्म दवाइयाँ देगा। बीमारी भी दो तरह की होती है, कभी गर्म तासीर की बीमारी, कभी ठंडी तासीर की बीमारी। आयुर्वेद गर्म तासीर की बीमारी को ठीक करने के लिए ठंडी तासीर की दवाओं का या जड़ी बूटियों का प्रयोग करता है। और इसी तरह यदि आपको ठंडी तासीर की बीमारी है, जैसे आपको दर्द बहुत अधिक होते हैं या आपको नज़ला जुकाम है, तो डेफिनेटली गर्म तासीर की जो जड़ी बूटियाँ हैं उनका इस्तेमाल किया जाएगा। सो, आज कोरोना काल चल रहा है, ऐसे में हमने देखा कि पूरे विश्व में हमारे काढ़े, हमारे गर्म मसालों का बहुत उपयोग किया गया और सफलतापूर्वक प्रयोग किया गया। काफ़ी लोगों को फ़ायदा हुआ, लेकिन कुछ शिकायतें निकल के आई कि साहब हमको काढ़ा पीने से गर्मी हो गई। सो, क्या होता है कि आज जिस तरह का माहौल है उसमें हम वन ओ वन जा कर के हर पेशेंट को इंडिविजुअली, हर व्यक्ति को इंडिविजुअली नहीं सिखा सकते। यहाँ पे हमें अपनी समझदारी, अपनी सहजता का परिचय देना होगा कि हमारी अपनी बॉडी की तासीर किस तरह की है। हम वात प्रकृति के हैं, पित्त प्रकृति के हैं, कफ प्रकृति के हैं, और उसी बॉडी कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से आपको द्रव्यों का भी चयन करना होगा कि आपको एंटीवायरल कवरेज चाहिए, एंटीवायरल प्रोटेक्शन चाहिए, तो आपके लिए काढ़ा अच्छा है, कि आपके लिए हल्दी का दूध अच्छा है, कि आपके लिए तुलसी का अर्क अच्छा है। तो बहुत सारे ऑप्शंस हमारे पास आयुर्वेद ने हमको दिए हैं। एज पर the constitution हमको खुद से चूज करना चाहिए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आयुर्वेद में क्या होता है, आयुर्वेद कुछ लोग जो बिल्कुल विश्वास नहीं करते वो आयुर्वेद को एकदम किनारे रख देते हैं, और जो विश्वास करते हैं वो कहीं ना कहीं अति उत्साही होकर जो है किसी भी चीज़ का अधिक प्रयोग करने लगते हैं। वो कहते हैं आयुर्वेद का कोई नुकसान ही नहीं हो सकता, मसालों का क्या नुकसान हो सकता है। तो ऐसा बिल्कुल ना करें। अति सर्वर्थ वर्जित, ये जो हमारा जीवन है ना, इसमें अगर कोई व्यक्ति पूरे दिन पूजा करता रहे तो वो भी पागल कहलाने लगता है। तो इसलिए इस जीवन में पूजा का समय भी निश्चित है, अपने घर में बच्चों के साथ खेलने का समय भी निश्चित है, और ऑफिस जाने का और काम करने का समय भी निश्चित है। तो इसलिए हर चीज़ की एक सीमा होती है, हर चीज़ की एक मात्रा होती है। And same is for the Ayurvedic medicine, same is for your masalas. अगर आप बादाम भी एक दिन में चार बादाम आप खाएंगे, डेफिनेटली आपके शरीर के लिए ताकत का कारण बनेगा। यदि आप यही पचास बादाम रोज़ खाने लगें तो शायद आपका शरीर उसे पचा नहीं पाएगा। यही बादाम आपको ताकत ना दे के आपको बीमारी दे देंगे, आपको लूज मोशंस लगा देंगे। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि कभी भी इस मिथ में ना रहें कि आयुर्वेदिक औषधियाँ गर्म होती हैं। आयुर्वेद में गर्म और ठंडी दोनों औषधियाँ हैं। आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से डॉक्टर डिसाइड करता है, आपके बॉडी कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से डॉक्टर उसकी मात्रा को डिसाइड करता है, सो that आपको उससे लाभ मिले, आपको हानि ना मिले। तो एट लास्ट मेरा एक यही रिकमेंडेशन है कि इन केस यदि डॉक्टर उपलब्ध नहीं है, आपको खुद से मेडिसिन लेनी पड़ रही है, तो आप उसको हमेशा कम डोज में लीजिए, सो that आपको नुकसान ना हो।